फसल उत्पादन को बढ़ाने के लिए रसायनों के उपयोग से लगातार खेती की उर्वरा शक्ति कम हो रही है। इसको बरकरार रखने के लिए Bareilly के युवा किसान जैविक खेती की ओर कदम आगे बढ़ा रहे हैं। आईवीआरआई कृषि विज्ञान केंद्र से प्रशिक्षण लेकर ये किसान जैविक खेती कर रहे हैं, वहीं दूसरों को भी इसके लिए प्रेरित कर रहे हैं। इससे जहाँ लागत कम आ रही है, वहीं फसल से कोई नुकसान नहीं होता है।
मैं अमरूद की खेती कर अमरूद की बागवानी कर रहा हूँ और मुझे एक एकड़ में अभी लगभग चार लाख रुपया तीन साल में मैं कमाने लगा हूँ। जैसा कि हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी का सपना है, वो निश्चित रूप से वो एक सही दिशा में उनका वक्तव्य है कि किसानों की आय दोगुनी होगी। अगर किसान टेक्नोलॉजी का और कृषि विविधीकरण का और मार्केटिंग के अनुसार उत्पादों को पैदा करेंगे और प्रकृति के अनुसार जैविक नियमों को जैविक नियमों का पालन करते हुए पैदा करेंगे तो उनका स्वास्थ्य भी निश्चित रूप से अच्छा रहेगा और हमारे प्रधानमंत्री जी का सपना भी साकार होगा।
तो यहाँ पे मुझे केचुआ पालन के बारे में पता लगा और फिर जब मैंने उसके बारे में जाना तो एक छोटा सा प्लांट अपना सेटअप किया। आज मेरा जो प्लांट है वो करीबन एक एकड़ में है और वहाँ पे हम ऑर्गेनिक फार्मिंग भी करते हैं। तो कृषि विज्ञान केंद्र से जुड़ के हमने, मैंने ही जो ये फ़ायदा उठाया, एक तो साथ में अपना वर्मी कंपोस्ट प्लांट तो लगाया ही लगाया, उसके साथ ही साथ दूसरों को भी ट्रेनिंग देना शुरू करा। आज दूर दराज से ऑल ओवर इंडिया से लोग हमारे पास आते हैं, ट्रेनिंग लेते हैं और कृषि विज्ञान केंद्र का इसमें भी बहुत बड़ा योगदान है।
देखिए, कृषि विज्ञान केंद्र द्वारा युवा किसानों को कौशल विकास के अंतर्गत जो भी हमारे कृषि के उद्यम है उनके बारे में उनको जानकारी दे रहे हैं। अलग अलग युवाओं की अलग अलग तरह की आर्थिक स्थिति है, उनके पास अलग अलग तरह की ज़मीनें हैं, किसी के पास बिल्कुल ज़मीन नहीं है, किसी के पास बहुत ज़मीन है, तो उनकी आवश्यकता अनुसार हम उनको बताते हैं कि आप वर्मी कंपोस्ट का प्रशिक्षण लें, आप नेडप कंपोस्ट करें, आप बायो कंपोस्ट तैयार करें। इसके अलावा आप जो है बकरी पालन है, सूकर पालन है और जो डेयरी व्यवसाय है ये भी कर सकते हैं। साथ ही बागवानी के अनेक उद्यम हैं जिसमें कि हम वैज्ञानिक विधि से बाग लगाकर और उसके चारों ओर बायो फेंसिंग कर कर भी वर्ष में अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं।
भारत सरकार का कार्यक्रम चल रहा है कि युवाओं को कृषि की तरफ जोड़ें और इसी दिशा में हम कार्य कर रहे हैं। जो हमारे जो तीनों युवा हैं, प्रतीक बजाज, राजेंद्र गंगवार और निहाल सिंह जी, ये कृषि विज्ञान केंद्र से जुड़े हुए हैं और काफ़ी अच्छा खेती में कर रहे हैं, जैविक खेती खास तौर पर। और जब भी हमारे यहाँ कोई प्रशिक्षण कार्यक्रम होता है या अन्य कोई प्रसार शिक्षा कार्यक्रम होते हैं, हम इन युवाओं को यहाँ पर बुला के उनके माध्यम से व्याख्यान आयोजित कराकर दूस, जो दूसरे किसान हैं उनको मोटिवेट करने के लिए इनको आमंत्रित करते हैं।
और जहाँ तक ये वर्मी कंपोस्टिंग का, जैसे प्रतीक बजाज जी है, वर्मी कंपोस्टिंग बहुत अच्छा कर रहे हैं, ज़िले में काफ़ी नाम है और उत्तर प्रदेश के अतिरिक्त जो दूसरे राज्य हैं जिसमें हरियाणा या उत्तराखंड है, वहाँ भी इनकी तरफ से वर्मी कंपोस्ट की बिक्री की जा रही है।